हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में steam drum के बारे में बताने जा रहा हूँ। इस वीडियो में आपको मालूम पड़ेगा कि steam drum में क्या क्या चीज़ें होती है। सबसे पहले ये जो drum है वो शेप में सिलेंड्रिकल होता है और ये कार्बन स्टील से बनाया जाता है और इसका जो ग्रेड मटेरियल जो स्पेसिफिकेशन जो होती है वो S A five one six G R seventy होता है। drum का जो थिकनेस है वो 40 एम एम से एबव होता है और इसे बॉयलर के टॉप में हॉरिजेंटली रखा जाता है। जो drum का वर्क है वो ये क्या करता है, वाटर सप्लाई करने का काम करता है। E operator, water valve tubes, bed coil tubes और स्टीम और वाटर का जो सेपरेशन इसका करने का काम रहता है। यहाँ drum के ऊपर दो सेफ्टी वाल लगा होता है, एक लेफ्ट हैंड साइड में और एक राइट हैंड साइड में। ये बॉयलर के अंदर जब स्टीम का जो प्रेशर है वो मैक्सिमम वर्किंग प्रेशर से ज़्यादा होगा तो ये ऑटोमेटिकली ऑपरेट होता है बॉयलर सेफ्टी के लिए। यहाँ साइड में एक एयर वेंट होता है जो बॉयलर को स्टार्ट करते समय या फिर चालू करते समय इसको ऊपर रखा जाता है। जब वाटर हीटेड या स्वेल होने लगता है तो इसे ओपन रखते हैं ताकि वाटर में जो एयर है वो निकल जाए और इसे दो से तीन के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर के में के प्रेशर आने पर इसे बंद किया जाता है। वहीं सेट डाउन कंडीशन में भी बॉयलर को दो से तीन के जी के जो तीन के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर पर इसे ओपन किया जाता है। यहाँ पे प्रेशर गेज लगा होता है जो drum प्रेशर देखने के लिए होता है। ऊपर सैचुरेटेड लाइन होती है जिसमें सैचुरेटेड स्टीम वो है प्राइमरी सुपर हीटर को जाता है। यहाँ drum के लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में दो गेज ग्लास वर्टिकल लगा होता है। ये drum के अंदर जो वाटर का लेवल है उसको देखने के लिए होता है। इसे स्टीम से चार्ज करना पड़ता है। इसके नीचे ड्रेन लगा होता है और गैस ग्लास में दो आइसोलेशन वाल होते हैं। एक ऊपर वाला जो होता है वो स्टीम आइसोलेशन वाल होता है और नीचे वाला होता है वाटर आइसोलेशन वाल होता है। इसे गेज ग्लास को चार्ज करते समय यूज़ किया जाता है।
बाहर जो drum के बाहर ये दो मेन होल होता है, जिससे drum के अंदर सफाई के लिए आदमी को अंदर घुसाया जाता है शट डाउन कंडीशन में। यहाँ फीड वाटर लाइन है, जहाँ पानी सीधा इकोनोमाइजर से drum में जाता है। इस फीड लाइन के अंदर, इस फीड लाइन में drum के अंदर एक फीड वाटर डिस्ट्रीब्यूशन पाइप होता है, जिसमें बहुत सारे होल होते हैं जो वाटर को अलग-अलग जगह पे गिराता है ताकि वो थर्मल शॉक ना हो। इसके बाद जो वाटर डाउन कमर है, ये वाटर डाउन कमर के थ्रू, जो वाटर डाउन कमर पाइप के थ्रू जो वाटर है वो इवेपोरेटर, वाटर वाल और वेट कॉइल ट्यूब से इनलेट हेडर फिर आउटलेट हेडर को जाता है। वहाँ से जो वाटर है वो इवेपोरेट होकर सैचुरेटेड स्टीम में बदल जाता है और वो सैचुरेटेड स्टीम जिसमें वाटर और स्टीम का मिक्सचर होता है वो राइजर ट्यूब के थ्रू, ये राइजर ट्यूब दिखाया है, उसके थ्रू वो steam drum में वापस आ जाता है। क्योंकि यहाँ पे जो सैचुरेटेड स्टीम है वो पूरी तरह से ड्राई नहीं होती है, तो इसलिए उस स्टीम को सेपरेट करना पड़ता है drum के अंदर। यहाँ पे एक एसएस की एक स्क्रीन प्लेट होती है जिसमें वाटर का जो वाटर और स्टीम का मिक्सचर दोनों को अलाउ करता है, लेकिन वाटर पार्टिकल जो है उसकी जो ग्रेविटी वो ज़्यादा होता है, तो उसकी ग्रेविटी के कारण वो नीचे गिर जाता है। यहाँ पे साइक्लोन सेपरेटर लगा होता है। जब स्टीम और वाटर का मिक्सचर इस साइक्लोन सेपरेटर से पास होता है तो साइक्लोन स्टीम को स्पिनिंग स्पिनिंग एक्शन में ले आता है, जिसके कारण से एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्रिएट होता है और वाटर का पार्टिकल हैवी होने के कारण दूर गिर जाता है और साइक्लोन के वाल से टकरा कर नष्ट हो जाता है और नीचे गिर जाता है और स्टीम ऊपर की तरफ चला जाता है। इस तरह से इस स्टीम और वाटर अलग-अलग हो जाता है और सैचुरेटेड लाइन से ये प्राइमरी सुपर हीटर में चला जाता है। यहाँ पे सीबीडी और आईबीडी दिया होता है। एक सीबीडी का मतलब होता है कंटिन्यू ब्लो डाउन और आईबीडी का मतलब है इंटरमीडिएट ब्लो डाउन। ये एक ड्रेन की तरह है जो बॉयलर वाटर की जो कॉन्सेंट्रेशन कॉन्सेंट्रेशन लेवल है, जो बॉयलर वाटर की जो कॉन्सेंट्रेशन लेवल को मेंटेन करने के लिए लगा होता है। अगर drum को शट डाउन में सफाई करनी है तो भी यही से ओपन करके drum को, पानी को खाली करके साफ़ कर लिया जाता है। यहाँ पे एक एसएस की एक पाइपलाइन होता है जिससे केमिकल जिसमें ट्राइसोडियम फास्फेट को डोज किया जाता है डोजिंग पंप के थ्रू, ताकि drum के जो अंदर है वो वाटर की जो क्वालिटी है वो मेंटेन हो सके।